कांग्रेस की दुर्दशा का हाल देखकर दया आती है, अफसोस होता है कि इतनी पुरानी पार्टी की यह हालत हो गई।
यही तो मेरी लड़ाई थी, मेरी शहादत का। प्रियंका गांधी जी को आप कांग्रेस का चेहरा बनाओ, क्योंकि जब कोई एक प्रोडक्ट नहीं बिक रहा है, आप टेलीविजन नेटवर्क से बाहर मत करो, लेकिन स्टूडियो तो बदल दो।
राहुल गांधी इतना धोखा
नहीं,
इतने तरीके से कह रहे हैं और वो
क्या क्या है वो फिल्म आई थी ना, क्या बेटा
तुमसे ना हो पाएगा।
क्या है?
ना हो पाएगा।
रॉबर्ट वाड्रा की फोटो कहाँ है इसमें?
जीजा जी की उनको, उन जीजा जी की, उनसे भी जीजा जी
किसकी? आप लोग पार्टी में क्या बोलते थे रॉबर्ट वाड्रा?
तो सवाल है, वो नहीं चाहती हैं, वो यूपी छोड़ना नहीं चाहती, बिल्कुल चाहती होंगी।
वो चाहती थी रहना, वो चाहती थी रहना यूपी में।
अब ये कहनी जबरदस्ती
मैं मैं, मैं तो इन्हीं के बात हो गई।
नहीं नहीं अब, अब, अब
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं the Khabri Show. दोस्तों आज की वीडियो में दो पूर्व कांग्रेसी आचार्य प्रमोद कृष्णम और राधिका खेड़ा ने जिस तरह से कांग्रेस के अंदर के राज खोले हैं उसे देख के लगता है जल्द ही कांग्रेस के अंदर ये ग्रह क्लेश करा देंगे। दोस्तों इसलिए चेतावनी है कि जो भी कांग्रेसी हैं इस वीडियो से कृपया दूर रहें। तो दोस्तों वीडियो बहुत मजेदार होने वाली है, आपसे अनुरोध है अंत तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। चलिए शुरू करते हैं ये मजेदार video.
हमारे आज के पहले मेहमान, हमारे आज की जो सुपरस्टार है पहले आचार्य जी, आचार्य जी के ही बयान पढ़ रहा हूं मैं तो आज कि कांग्रेस पार्टी ने प्रियंका गांधी का कद छोटा कर दिया, प्रियंका को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाना था। कांग्रेस की दुर्दशा का हाल देखकर दया आती है, अफसोस होता है कि इतनी पुरानी पार्टी की यह हालत हो गई। इस बर्बादी के लिए ना मोदी जिम्मेदार है ना बीजेपी। इस बर्बादी के लिए अगर कोई एक व्यक्ति जिम्मेदार है तो वो राहुल गांधी हैं और उनकी टीम है। और आपने इसका बर्बादी से निकलने का इलाज कांग्रेस को बताया है कि प्रियंका गांधी वाड्रा को अध्यक्ष बना दो।
प्रियंका गांधी जी का जो सवाल है कि उनको लोकसभा का चुनाव लड़ाया जा रहा है, ये बहुत बासी फैसला है।
बासी।
ये फैसले से कोई देश में बहुत बड़ा एक जागृति आ जाएगी या बहुत बड़ा एक उत्साह आएगा, उसका कारण है कि समय जब था तब ये फैसला नहीं लिया गया।
हम्म।
यदि ये फैसला आम चुनाव में लिया गया होता तो एक बहुत बड़ा देश का ऐसा सेक्टर था जो इस फैसले का फायदा कांग्रेस को दे सकता था, यानी कि चुनाव में एक रोचकता आती, ये लगता कि वाकई कांग्रेस पार्टी नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी को हराने के लिए पूरी ताकत झोंक रही है, तो प्रियंका गांधी को भी उतार दिया है।
हम्म। हम्म।
कंफ्यूजन भी क्रिएट होते हैं कि हो सकता है प्रियंका गांधी प्रधानमंत्री का कैंडिडेट बनेंगी, और माफ करना कांग्रेस पार्टी के अंदर प्रियंका गांधी,
राहुल गांधी के होते हुए प्रियंका गांधी कैंडिडेट बनेंगी।
अब ये तो आपने मेरे कहने से पहले ही कह दिया, यही तो मेरी लड़ाई थी, मेरी शहादत का। आ,
हाँ प्लीज़
अब हर्षवर्धन जी पता नहीं इसको कैसे लेंगे, हैं? मेरा जो बलिदान हुआ है उसमें तो इस विषय की महत्वपूर्ण भूमिका है।
हाँ।
अब वहाँ रह करके मैंने जो बोला, तो मैंने ये कहा था कि भाई प्रियंका गांधी जी को आप कांग्रेस की कमान सौंप दो, प्रियंका गांधी जी को आप कांग्रेस का चेहरा बनाओ, क्योंकि जब कोई एक प्रोडक्ट नहीं बिक रहा है,
हम्म हम्म राहुल गांधी। आप बोलते नहीं?
नहीं मैंने जो कहा मैं वो कह रहा हूं, आप उसका कैसे, हाँ, कोई प्रोडक्ट नहीं बिक रहा है, ठीक है, मान लीजिएगा कोई एंकर सफल नहीं हो रहा है, तो क्या टेलीविजन का जो एक मैनेजमेंट है उनको नहीं चाहिए कि उस एंकर की जगह दूसरा एंकर ले आओ, और फिर भी वो दूसरा नहीं है तो तीसरा ले आओ, और कम से कम एंकर को आप टेलीविजन नेटवर्क से बाहर मत करो, लेकिन स्टूडियो तो बदल दो,
मैंने कहा मैंने कहा आप बोलते नहीं। हाँ। शुक्र है कहा इतना तो कहा।
नहीं स्टूडियो तो बदल दो, ठीक है।
हाँ, ठीक बात है।
अब सवाल इस बात, एब्सोल्युटली, अगर आपकी, आपकी दुकान में कोई सौदा है जिसको बेचने का आपने बार-बार प्रयत्न किया, उससे ज्यादा तो आप कुछ कर नहीं सकते।
जो जिस लायक है उसको वो काम दो।
अब ग्राहक नहीं आ रहे, सौदा नहीं बिका, तो दुकान का शटर बंद करोगे, एक सेकंड, एक रास्ता, दुकान का शटर बंद कर दो, यानी वो धंधा बदल दो। तो धंधा आप बदलना नहीं चाहते, सियासत में रहना चाहते हैं। भारत के लोकतंत्र के अंदर सारी शक्तियाँ जनतंत्र में, जनता में निहित हैं। तो सौदा कौन सा बिकेगा? जो जनता को पसंद हो। जनता को जो पसंद है, अगर आप उस सौदे को अपनी दुकान में रखना ही नहीं चाहते हैं और आप पुराने सौदे को रखना चाहते हैं जो बार-बार रिजेक्ट हो गया है, तो इसलिए ये बात मैंने
राधिका जी मैं आ रहा हूँ, दो तीन सवाल निकल गए इनकी बात से। अब पहली बात तो आपने ये माना, मान लिया, मैं ये मैं कह रहा हूँ कि भाई Rahul Gandhi as a political product नहीं बिक रहे, एक बात। हालाँकि इस बार आप वो कहेंगे भाई मैं बावन से निन्यानवे ले आया तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो प्रोडक्ट नहीं चल रहा। दूसरा सवाल, आपने कहा राहुल गांधी नहीं चल रहे तो प्रियंका गांधी चल जाएँगी, प्रियंका गांधी को अध्यक्ष बना दो, प्रियंका गांधी को अगर चुनाव लड़ाया गया होता तो चुनाव की दशा दिशा बदल जाती। आप प्रियंका गांधी में इतनी क्षमता देखते हैं?
देखिए, क्योंकि उनकी जो लॉन्चिंग हुई <clears throat> उस समय से लेके आज तक, प्रियंका गांधी को अभी आजमाने का वक्त नहीं आया। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि अगर जनरल इलेक्शन में प्रियंका गांधी को अगर चुनाव लड़ाना था, देखिए पहली बात है कि किसी लीडर को कैसे लॉन्च किया जाए। यदि प्रियंका गांधी को आपको आज भी वायनाड से चुनाव लड़ाना है तो उसे उनको कांग्रेस की अध्यक्षता देके, कांग्रेस का फेस देके फिर वायनाड उतारते। अभी क्या हो गया कि एक एमपी बन के वो आएँगे तो देश में कोई सरसराहट पैदा नहीं हुई।
इन्होंने ये कहा कि प्रियंका जी के आने से अगर अध्यक्ष बना दिया जाए तो कांग्रेस की दशा बदल सकती है, इतना तो आप मान रहे हो ना, ठीक है। अब इनको, अब जो राधिका जी ने कहा, आजा मेरी, आजा मेरी टीम में ना, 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 हाँ।
एक एक थोड़ा सा नहीं, मैं वही जोड़ दे रहा हूँ सवाल के तौर पर कि 19 में प्रियंका जी को आधे उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया गया था, महासचिव, सीट रह गई आधी। अब आप सवाल पूछ दीजिए।
सवाल पूछा, बिल्कुल सवाल पूछ रहा हूँ। बाईस की बात कर रहे थे ना आप, उन्नीस वाली,
19 की बात कर रहा हूँ, 19 लोकसभा, 22 के लिए तो रुकी ही नहीं प्रियंका जी लखनऊ।
हाँ बाईस में दो सीट आई थी, दो, दो, दो सीट आई थी और दो परसेंट वोट था शायद।
शीला कौल जी वाला घर और पेंट हुआ था, सफेदी हुई थी। 19 में दो सीटें लोकसभा की थी, एक रह गई थी, राहुल जी हार गए थे, उस वक्त प्रभारी थी, और विधानसभा में सिर्फ दो सीटें आई।
हाँ हाँ नहीं, वोट भी दो परसेंट था दोनों में से किसी एक चुनाव में।
हाँ, वोट भी कम हुआ था।
ऑलराइट राधिका, अब देखिए उन्होंने कहा लेकिन प्रियंका जी को अध्यक्ष बना कांग्रेस का कुछ सुधार हो जाएगा कांग्रेस पार्टी में। राधिका जी ने क्या लिखा है? राधिका जी ने लिखा है गांधी परिवार नहीं, राहुल गांधी ने वायनाड छोड़ते ही प्रियंका गांधी को बैठाया, सिंहासन सौंपने का ड्रामा जारी, गांधी परिवार का यह राजा रानी का किल खेल कब खत-, कब खत्म होगा? देश की राजनीति है या पारिवारिक कारोबार है? यह है कांग्रेस की असली पहचान, परिवारवाद और सत्ता की भूख। आप
जब प्रियंका गांधी जी को जनरल सेक्रेटरी बनाया गया उत्तर प्रदेश का, वो कांग्रेस पार्टी का सबसे बुरा अगर रहा है रिजल्ट उनके जनरल सेक्रेटरी बतौर रहा है।
बता दूँ ये इस घटना
और जैसे ही वो हटी, देखिए थोड़ा सा उठ गई कांग्रेस लोकसभा में, जब गई नहीं,
भाई कमाल वो मानने को तैयार नहीं है कि राहुल गांधी की जीत है। वो कह रही है कि देखो प्रियंका हटी तो ये
एक संदर्भ में जरूर जोड़ दूं, जो कांग्रेस के नेता राजेश मिश्रा आए, जो भारतीय जनता पार्टी में आए, उनके आने के पीछे वही वजह है जो राधिका
आज मैंने कहा ना, मैं आज हर मौके के लिए शेर लाया हूं। एक अच्छा। शेर, एक शेर आपके लिए, लेकिन सिचुएशन है, ठीक है, सिचुएशन है, हाँ हाँ, तो ये सिचुएशन में शेर है, आप लोग भी इसका जवाब आप लोगों को भी देना है, आप लोगों को भी देना है।
सिचुएशन अलग है ना, तो
शेर साहब यूं है, सुना है दुश्मन ने नया हथियार निकाला है, सुना है दुश्मन ने नया हथियार निकाला है, और सुना है दुश्मन ने नया हथियार निकाला है, सुनते हैं अब उसी ने मोर्चा संभाला है, सुनते हैं अब उसी ने मोर्चा संभाला है, लेकिन जंग का अंजाम क्या खाक बदलेगा? लश्कर है भाई, सिपह सालार भी पुराना है,
पुराना है, क्या बात, परफेक्ट है। अब ये तो पूरी बात आपने कह दी, और आज तो आप जो कर रहे हैं वो तो <laughs> मतलब जिसको कहते हैं कि
तो बदलेगा हालात। भाई दुश्मन ने नया हथियार तो निकाला है।
नहीं, लेकिन आ, मतलब मैं यहाँ मतलब आप दोनों से मैं सहमत हूँ भाई, नया
ये दोनों एक दूसरे से सहमत नहीं है, आप
नहीं, वो दोनों सहमत हैं, वो दोनों सहमत हैं। आप अगर ध्यान से सुनिए तो उन दोनों के कहते हैं ना, कहते हुए ध्वनि कुछ आ रही है, लेकिन उससे जो अंतिम जो आया है वो तो एक ही है, कुछ बदलने वाला नहीं, दोनों यही कह रहे हैं, अपने अपने तरीके से कह रहे हैं।
कुछ ना हो पाएगा।
और
वो क्या, फिर क्या है वो फिल्म आई थी ना, क्या बेटा
तुमसे ना हो पाएगा,
क्या है
ना हो पाएगा।
तो, तो ये जो है ना, ये दोनों वही कह रहे हैं।
अमेठी चुनाव राहुल गांधी जी हारे, हार जीत चलती रहती है, उन्हें अमेठी छोड़ना नहीं चाहिए था, पहली बात। अब वो वायनाड गए, वायनाड में जिताया लोग, उन्हें अब वायनाड नहीं छोड़ना चाहिए था।
अब वायनाड नहीं छोड़ना चाहिए।
तो प्रश्न ये पैदा होता है कि ये क्यों? इंपॉर्टेंट बात क्या है कि प्रियंका जी उत्तर प्रदेश को बहुत बारीकी से जान रही थी, ठीक है, सफलता नहीं मिली, मैं भी उनके साथ था जब बाईस का चुनाव हुआ तो हम लोग दो, दो सीट पाए, लेकिन लेकिन हम अगर हमें जनता ने एक बार हमें ठुकरा दिया या अस्वीकार कर दिया तो हम अपना घर छोड़ दें?
तो प्रियंका जी चली गई छोड़ के ना सर, वो कहाँ गई दोबारा?
यही तो सवाल है, वो नहीं चाहती हैं, वो, छोड़ना नहीं चाहती, बिल्कुल चाहती होंगी।
वो चाहती थी वो चाहती थी रहना,
अब ये कहनी जबरदस्ती,
मैं मैं, मैं तो इन्हीं के बात हो गई।
नहीं नहीं, अब, अब, अब ये बड़ा एक हाँ, एक बात जरूर है, इस इसमें एक सवाल तो उठेगा टिकट के प्रोसेस पे, यानी कि ये पार्टी है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, क्योंकि ये ये कोई गुड़िया गुड्डों का खेल नहीं है सौरभ, मैं बुनियादी बातें कर रहा हूँ, ठीक है, आप उसमें मजे भी ले रहे हैं, आपका हक है, ठीक है, लेकिन क्यों कि हमारे दिल का हाल तो हम ही जानते हैं ना।
सही बात।
फोटो इसमें कम है ये इसमें देखिए ना, एक फोटो कम है ना।
किसकी? सुनिए
नहीं नहीं नहीं, ये रॉबर्ट वाड्रा की फोटो कहाँ है इसमें?
किसकी?
उनको, उन जीजा जी की, उनसे भी टिकट।
आप लोग पार्टी में क्या बोलते हैं रॉबर्ट वाड्रा?
जीजा जी, जीजा जी हैं तो और क्या बोलेंगे?
पार्टी में अंदर लोग जीजा जी बोलते हैं, नहीं, पार्टी के लोग भी अंदर से जीजा जी, जीजा जी हैं, सही बात है।
तो जब वो है जो आप कैसे, और देखिए जीजा जी का जो स्थल स्थल होता है हमारे सनातन धर्म में, हम लोगों के परिवार में, वो सबसे ऊपर होता है। जो जीजा जी कहेंगे मैं करूंगा, याद है ना वो पिक्चर का डायलॉग। तो लगातार जीजा जी टिकट मांगते रहे रायबरेली से, लगातार, उनको भी, उनको दी नहीं, कहाँ दी उनको भी,
तो उनका दबाव काम कर गया।
नहीं नहीं, जीजा जी ने आज ये कहा है कि मैंने इस बार ये जब से ये डिसीजन मेकिंग शुरू हुई तो मैंने इस बार कह दिया था नो, प्रियंका केवल प्रचार के लिए नहीं है, प्रियंका चुनाव लड़ेगी।
मुझे लगता है कि ये तो हम लोग बात कर रहे हैं, वो जो फोटो गायब है, तो राहुल रॉबर्ट रिश्ते पर कोई बात नहीं है, पूछेंगे, वो सवाल नहीं बनता है।
जीजा जी अच्छा याद दिला
ये थोड़ा जायज सा सवाल
वो इधर से आएगा।
राहुल गांधी और रॉबर्ट वाड्रा,
एक धड़ा वो है कांग्रेस के अंदर जो प्रियंका गांधी जी का नाम लेने वाले को भी
अच्छा हुआ आपने शेर नहीं सुनाया,
तो
पार्टी से निकाल देता है।
वरना मुझे भी सुनाना पड़ता।
मतलब होगा ना झगड़ा, वक्त आएगा ना, ठीक है
मैं भगवान
ऑलरेडी आ चुका है, दो धड़े हैं
आप बताइए। दो धड़े ऑलरेडी।
हैं,
ऑलरेडी, झगड़े हैं, ऑलरेडी राइवलरीज है, ऑलरेडी कहा जाता है, और ऑलरेडी सब बटे हुए हैं। एक प्रियंका जी का ग्रुप है, एक राहुल जी का ग्रुप है, और दोनों क्या खुले में।
नहीं, बंद कमरों में हर्षवर्धन जी, बंद कमरे में सब कहते हैं कि प्रियंका गांधी जी को कमान सौंप दी जाए, लेकिन ओपनली कोई नहीं कहता, क्योंकि जो कहता है उसका वध हो जाता है।
भाई इस भाई इस मामले पे भी एक शेर सुन लीजिए फिर आप इसी बात पर। भाई बहनों ने कहा कांग्रेस में दो धड़े एक साथ कभी रह सकते हैं क्या, कि मुनव्वर राना साहब ने कहा है मोहब्बत करने वालों में ये झगड़ा डाल देती है, मोहब्बत करने वालों में ये झगड़ा डाल देती है, सियासत दोस्ती की जड़ में मट्ठा डाल देती है।
हाँ।
डाल देते हैं।
तो ये शायद कांग्रेस के साथ ना हो जाए।
तो दोस्तों अगर आपने वीडियो अंत तक देखी है तो उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय है कमेंट्स करके जरूर बताएं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।